दोस्तों, यदि आप चाहते हैं साल 2024 में बिहार से डीएलएड करना तो ये video आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस video में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि बिहार डीएलएड करने के लिए आपकी जो योग्यता है वो क्या होनी चाहिए, आपकी उम्र सीमा क्या होगी, आपकी पात्रता क्या होगी, साथ ही साथ जो डीएलएड कोर्स होता है इसका जो शुल्क है वो कितना रखा जाता है, कितने नंबर आपके होने चाहिए सरकारी कॉलेज में नामांकन के लिए और कितने पर आपकी कटअप बनती है, उसकी भी मैं पूरी जानकारी इस video में बताने जा रहा हूँ। Video अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक करिएगा और चाहते हैं आगे भी इस प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं, पूरी जानकारी विस्तार में बताते हैं बिहार डीएलएड के लिए कैसे आपकी नामांकन होगी, कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, सिलेबस सिलेबस जो भी है पूरी जानकारी आपको डिटेल में दिखाते हैं।
Bihar DElEd bihar deled admission 2024 से जुड़ी पूरी जानकारी के लिए हमने आपको video डिस्क्रिप्शन में एक लिंक उपलब्ध करा दिया है, यहां पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। आइए सभी जानकारी एक एक कर कर समझते हैं। सबसे पहले इसका इम्पोर्टेंट डेट क्या है, कब से कब तक क्या होगी, तो उसकी जानकारी समझिए। इसका नोटिफिकेशन आपको दिसंबर महीने में ही जारी की गई थी, शॉर्ट नोटिफिकेशन, डिटेल नोटिफिकेशन आपको जनवरी महीने में आएगी। इसमें बताया गया है कि आप सभी का ऑनलाइन एप्लीकेशन जो स्टार्ट हो रहा है वो 10 जनवरी 2024 से चलेगी। ये 25 जनवरी 2024 तक इसका अंतिम तिथि रखे गए हैं। लास्ट डेट भी सेम डेट को ही होगा। करेक्शन करने का जो विंडो है वो कब खोला जाएगा इसका डेट अभी नहीं दिया गया है। फिर आपका जो एडमिट कार्ड है फरवरी महीने में ही जारी कर दिया जाएगा। फिर आप सभी का एंट्रांस टेस्ट होगा जो कंडक्ट होंगे छः मार्च 2024 से लेकर 25 मार्च 2024 के बीच। ये नहीं कि इस डेट में आपको कई सारे डेट मिलेंगे, एक डेट ही आपको दिए जाएंगे। जैसे मान लीजिए आप बहुत सारे कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे तो अलग-अलग शिफ्टों में अलग-अलग डेटों का एग्जाम होगा। तो आपका मान लीजिए 6 तारीख को हो गया तो आपका 6 का खत्म है, एक दिन ही आपका एग्जाम होता है। मार्च महीने में ही आपकी आंसर की जारी कर दी जाएगी। आंसर की में भी ऑब्जेक्शन अगर कुछ करना है तो कर सकते हैं। 20 मार्च से 25 मार्च तक ये खुली रहेगी और आपका रिजल्ट अप्रैल महीने में ही जारी कर दिया जाएगा। तो ये आपने क्लियर समझा। ऑनलाइन आवेदन जब करेंगे तो इसके लिए एप्लीकेशन फी क्या देने पड़ेंगे, तो अगर आप जनरल, ईबीसी, बीसी, ओबीसी ये जो कैंडिडेट है उनको जो आवेदन शुल्क देना होगा ऑनलाइन करने का वो नौ सौ साठ रुपये है, जो कि बिहार में थोड़ा सा अधिक ही रहता है एप्लीकेशन फी किसी भी फॉर्म को भरेंगे तो। बाकी एस सी एस टी जो दिव्यांग होंगे उनको जो पैसा देना होगा सात सौ साठ रुपये आपको देने पड़ेंगे। ऑनलाइन करेंगे तो कुछ डॉक्यूमेंट भी आपके पास चाहिए, वो क्या-क्या है उसकी सूची दी गई। जैसे आपके पास आधार कार्ड होगी, बैंक पासबुक होगा, उसके अलावा आपके जो बारहवीं का प्रमाण पत्र है जिसमें आपके मार्कशीट और सर्टिफिकेट आ जाता है, ये दोनों चाहिए। दसवीं के आपके मार्कशीट और सर्टिफिकेट चाहिए। आपका जो निवास प्रमाण पत्र है यानी आवासीय प्रमाण पत्र वो चाहिए। जाति प्रमाण पत्र यदि आपको आरक्षण का लाभ लेना है तो वो जरूर लगाइएगा। आपके पास चालू मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी होना चाहिए, एक पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, तो आप फॉर्म को इजीली भर पाएंगे। फॉर्म भरने के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कौन कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे, तो फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर बताया गया कि बिहार के जो कैंडिडेट है वही भर पाएंगे, अदर स्टेट वाले इसका फॉर्म नहीं भर पाएंगे। और आपने जो बारहवीं कम से कम जो है पास किया होना चाहिए। बारहवीं में कितना नंबर होना चाहिए, तो बताया गया कि आवेदक परीक्षार्थी जो आवेदन करेंगे कम से कम 50% अंक आपके जो है बारहवीं में होना चाहिए। ये किन के लिए है, तो ये जो ओबीसी वाले कैंडिडेट है जिसमें बीसी ईबीसी आ जाते हैं, इनको यहाँ पर दिए गए हैं। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए है, बाकी जनरल वालों के लिए है। ये 50% बारहवीं में होना चाहिए। बाकी 45% जो रिजर्वेशन कैटेगरी है, एससी एसटी, इन सबको अगर उतना भी है, दिव्यांग है, तो आपको 45% भी है तो फॉर्म को आप भर पाएंगे। अब इसमें एज क्या होगा, तो एज इसमें 17 साल आपका कम से कम होना चाहिए, अधिकतम के कोई यहाँ पर लिमिट नहीं रखी गई। एज काउंट कब से होगा, तो एक एक दो हज़ार चौबीस के अनुसार होगा। अगर आपको देखना है कि आपका एज जो है 17 साल हो रहा है या नहीं हो रहा, तो यहाँ पर हमने एक लिंक दिया है एज कैलकुलेटर का, आप जिस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको बताना है कि आपका डेट ऑफ बर्थ कितना है। जैसे मान लीजिए किसी का डेट ऑफ बर्थ जनवरी में 1 जनवरी है 2000, मान लीजिए दो, अम, 2002 है, तो यहाँ पर 2002 लिखेंगे। और एज काउंट कब से हो रहा है, तो आपको 1 जनवरी 2024 के अनुसार है, तो यहाँ पर बताना है 1 जनवरी 2024 के अनुसार। और यहाँ पर कैलकुलेट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर बताएगा कि आपका जो एज है 22 साल पूरा हो चुका है, तो आप फॉर्म को भर पाएंगे। कम से कम 17 साल आपका होना चाहिए, तो यहाँ तक क्लियर हो चुका होगा। अब समझते हैं कि इसमें आगे की प्रक्रिया कैसे होगी। तो देखिए, इसमें सबसे पहला काम आपने देखा कि आपकी पात्रता ये सब अगर आप पूर्ति करते हैं तो सबसे पहले ऑनलाइन आप फॉर्म को भरेंगे। ऑनलाइन जो कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे उन सबका क्या होगा कि एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। एडमिट कार्ड जारी होगा, उसके बाद आपका एंट्रेंस एग्जाम जो कि ऑनलाइन माध्यम से होगा, आप ऑनलाइन अपना टेस्ट देंगे। टेस्ट देने के बाद आपका क्या होगा कि आंसर की जारी होगा। आंसर की में पूरी डिटेल मिलान करेंगे, फिर कोई ऑब्जेक्शन करना तो ऑब्जेक्शन करेंगे, फिर आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। रिजल्ट आने के बाद क्या होगा कि आप सभी को काउंसलिंग करना होता है। काउंसलिंग में ही सरकारी प्राइवेट ये कॉलेज सब चुनना होता है, तो कितने नंबर पर कौन से कॉलेज चुन सकते हैं और कितने पर सरकारी आपको मिल पाएगी उसकी भी जानकारी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले यहाँ तक समझते हैं कि अब आपकी जो एग्जाम होगी उसका क्या पैटर्न होगा। तो देखिए, आपकी जो एग्जाम होगी वो ऑनलाइन माध्यम से होगा, जो कि इसमें बताया गया है कि इसका जो टाइमिंग होगा अढ़ाई घंटे आपको समय दिया जाएगा। सारे जो क्वेश्चन होंगे वो आपको मल्टीपल चॉइस होंगे, मतलब चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उनमें से कोई एक सही करना होगा। पेपर का जो लैंग्वेज होगा हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, आप जो भी चाहे अपने अनुसार दे सकते हैं। बाकी इसमें कुल 120 प्रश्न होंगे, 120 मार्क्स के होंगे, मतलब एक प्रश्न एक नंबर का होगा, निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं रखा जाता है। बात करते हैं इसका क्या सिलेबस होता है आपके एग्जाम का, तो समझ लीजिए यहाँ पर देखिए हिंदी जो सामान्य हिंदी होता है, आप जब ऑनलाइन करेंगे तो उस समय चुनेंगे या उर्दू चुनेंगे तो जो चुनेंगे उनसे 25 प्रश्न पूछे जाएंगे, 25 अंक का। गणित से प्रश्न पूछे जाएंगे 25 और 25 अंक का रहेगा। विज्ञान से 20 प्रश्न 20 अंक का रहेगा। सामाजिक अध्ययन से जो आपके प्रश्न होंगे 20 होंगे, 20 अंक का। और जो इंग्लिश होता है सामान्य इंग्लिश, उससे 20 प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, 20 अंक का ये होगा। और रीजनिंग से भी आपके प्रश्न होते हैं 10 प्रश्न 10 अंक के, कुल मिलाकर 120 प्रश्न होंगे, 120 अंक के होंगे। तो 120 में आपको कितना नंबर लाना है ताकि आपको सरकारी कॉलेज मिल जाए, उसकी जानकारी मैं अभी आपको बताता हूँ। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है, बहुत सारे कैंडिडेट को सरकारी कॉलेज नहीं मिल पाता है। अब यहाँ पर भी कंफ्यूजन बच्चे हो जाते हैं कि क्या सरकारी कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज हमें मिलता है, तो दोनों का मान्यता अलग अलग होता है। तो भाई मेरे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सरकारी अगर मिलता है तो देखिए बेनिफिट क्या होता है कि गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है तो बिल्कुल कम पैसों में आप जो है डीएलएड कर पाएंगे। ये मुश्किल से आपको पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये में दो साल का कोर्स आपको हो जाएगा ये गवर्नमेंट से। वही अगर प्राइवेट आप अगर आपको मिलता है तो प्राइवेट में जो शुल्क होता है, मान लीजिए अप्रॉक्स में आपको डेढ़ लाख रुपए के करीब में खर्चा हो जाएगा, इससे प्लस ही हो सकता है। डेढ़ लाख रुपए में आप डीएलएड प्राइवेट से करेंगे और यही गवर्नमेंट अगर आपको मिल जाता है तो आप पच्चीस से तीस हजार में कर लेंगे। तो यही आपको जो है सहूलियत हो जाता है। तो जितना अच्छा आप इस स्कोर करेंगे उतना अच्छा चांसेस रहेगा कि आपको सरकारी कॉलेज मिल पाएगा। अब 120 में देखिए अगर आप जनरल वाले कैंडिडेट हैं तो अगर आप 75 से 80 नंबर लाते हैं तो यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल सकता है। इन बातों को ध्यान रखिएगा, इतना नंबर अगर आप लाते हैं तो। वही कोई ओबीसी वाले कैंडिडेट है, आपको 70 से 75 नंबर लाते हैं तब आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, अन्यथा आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। इन बातों को आप ध्यान रखिएगा। एससी वाले होंगे तो आपको 60 से पैंसठ नंबर लाना है, एसटी वालों को भी 60 से पैंसठ, ये मिनिमम है, हम मिनिमम बता रहे हैं। अगर आप इससे अधिक लाते हैं तो और बेस्ट है। जो कैंडिडेट अगर मान लीजिए 120 में अगर 100 ले आए तो उनको तो और अच्छा है कि जो टॉप कॉलेज होंगे डीएलएड का वो कॉलेज आपको मिल जाएगा सरकारी में। तो ये ध्यान रखिएगा, ये मिनिमम है, इससे आपको अधिक ही लाना है ताकि आपको बेटर से बेटर कॉलेज गवर्नमेंट में भी अच्छा से अच्छा कॉलेज आपको मिल पाए। बाकी डब्ल्यू एस वालों के लिए भी 70 से 75 लाना है और कोई दिव्यांग है तो आपको 50 से 55 लाना है कम से कम, तब जाकर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। प्राइवेट कॉलेज इससे कम आएगा तो आपको मिलेगा, इन बातों को ध्यान रखिएगा, वही शुल्क में अंतर हो जाएगा फिर। तो ये आपका क्लियर जानकारी हो चुका होगा। अब यहाँ पर देखिए एग्जाम देने के बाद सब बच्चे काउंसलिंग नहीं कर सकते। काउंसलिंग करने के लिए एक क्वालिफाइंग मार्क्स रख दिया गया है, जिसमें अगर मान लीजिए आप जनरल या जो ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट होंगे तो उनको कम से कम 35% मतलब 120 अंक का एग्जाम हो रहा है, इसका 35% अगर आप लाते हैं तभी आप काउंसलिंग कर पाएंगे, अन्यथा आप काउंसलिंग नहीं कर पाएंगे, वहीं पर आपको फेल माना जाएगा। अदर जो भी कैंडिडेट है रिजर्व कैटेगरी के, उनको कम से कम 30% नंबर लाना होगा। 120 का 30% कर लीजिएगा, उससे कम अगर आपका आएगा तो फिर आप काउंसलिंग नहीं कर पाएंगे। कम से कम 36 नंबर आपको लाना होगा काउंसलिंग में भाग लेने के लिए। तो ये यहाँ तक आपका जानकारी क्लियर हो चुका होगा। जो ये आपकी सिलेबस आप देख रहे हैं, ये सिलेबस क्या होता है, तो ये आपका टेंथ लेवल का होता है, थोड़ा सा कॉम्पिटेटिव टाइप का आपका ये सिलेबस हो जाता है, यही है। बाकी जो इसका अगर आप तैयारी अभी से ही करेंगे तो और भी आसानी होगा। अगर आप कमेंट करेंगे तो अगली वीडियो में इस पर ला दूंगा कि किस प्रकार आप तैयारी करेंगे ताकि आपको इसमें सिलेक्शन मिल पाए। आप आसानी से जो है इजीली जो गवर्नमेंट कॉलेज है उससे आप प्राप्त कर सकते हैं। बाकी आप नीचे आएंगे तो यहीं पर आपको डायरेक्ट हमने लिंक भी उपलब्ध करा दिया है। Online अप्लाई जब होगा तो आप यहीं से अप्लाई कर सकते हैं और नोटिफिकेशन देख सकते हैं, बाकी जो भी कॉलेज है उसकी सीटें देख सकते हैं। ये पूरी लिंक है। अगर आप कमेंट करते हैं, जैसे ही इसका लिंक एक्टिव होता है, डिटेल video आपको बता देंगे कि कैसा इसका फॉर्म आपको फिल करना होता है, ताकि आपको कहीं भी कोई परेशानी नहीं होगी।
अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी बताया bihar DELED 2024 के लिए किस प्रकार आपकी ये पूरी प्रक्रिया होने वाली है, कौन कैंडिडेट भर सकते हैं, सिलेबस क्या होगी, कब से कब तक फॉर्म को भर पाएंगे। फॉर्म भरने का जैसे ही लिंक एक्टिव होगा, डिटेल video आपको चैनल पर मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि सारी अपडेट आपको मिलती रहेगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।